क्या स्कोर रहेगा अगर इंडिया बैटिंग करती है तो?
देखिए, शेर जाग चुका है, रोहित शर्मा दहाड़ चुका है। तो जब रोहित शर्मा का जब बल्ला बोलने लगता है तो आप स्कोर का आकलन नहीं कर सकते हैं। साथ में विराट kohli,
उत्साहित तो बहुत है क्योंकि चेस करने के लिए इंडिया भी बहुत आगे है। रन मशीन kohli है हमारे पास, ईशान किशन है, रोहित शर्मा है। रोहित शर्मा का अगर बल्ला चल जाता है तो वो नौ से दस छक्के तो प्लस मारते हैं, उनके पास तो रिकॉर्ड है। पूरे वर्ल्ड में उन्होंने पहली पारी में तैंतीस चौके लगाए हैं।
विराट kohli, रोहित शर्मा, के राहुल और ऊपर से ईशान किशन। देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर, समझ गया ना। ये खड़े खड़े बैठ करके कम मार देगा, हवाई फायरिंग कर देगा, एक पाकिस्तानी गेंदबाज को पता लग जाएगा।
तो बहुत सारे छक्के लगेंगे, चौका, फिर अपने क्लासिक बैट्समैन अपने विराट kohli हैं और ईशान किशन दोनों, तो क्लास तो देखने को मिलेगा, सबसे मज़ा तो क्लास में ही आएगा।
गर्दा उड़ेगा
पूरा पूरा स्टेडियम आग लगेगा। देखिएगा,
इंडिया में जितना ही प्लेयर सब फॉर्म में है अभी, और pakistan के खिलाफ तो इतना रन मारेगा कि कोई आंकड़ा गिनाएगा नहीं, रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बनेगा कल, रिकॉर्ड टूटेगा, इतना रिकॉर्ड टूटेगा कि कल नाम आएगा।
रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड।
इतना दिन से इंतजार हो रहा है चौदह अक्टूबर का कि india pakistan का राइवलरी देखने को मिलेगा।
pakistan वाले क्या करेंगे?
जाएंगे घास छिलेंगे बैठ के, और क्या, और क्या।
घास छिलेंगे नमस्कार, आप देख रहे हैं the activist और मैं हूं आपके साथ अमन। इंडिया और pakistan में भिड़ंत होने वाली है, लेकिन जब india pakistan की मैच होती है तो भारत के जो दर्शक हैं काफ़ी उत्साहित रहते हैं। हमारे साथ कई तमाम खिलाड़ी हैं जो cricket खेलते हैं, उनके गुरु भी हैं साथ में। india pakistan आपस में भिड़ने वाला है, कैसे आप देख रहे हैं?
तो पूरा देश देखता है, पूरी दुनिया देखती है कि जब भारत और pakistan के बीच मैच होती है तो इसका आनंद तो आईसीसी उठाती है, है ना। तो ये एक बड़ा मैच है और वो भी world cup का, पूरे करोड़ों देश की जनता का भारतीय टीम का समर्थन है और सब कोई शुभकामना और ये इच्छा जाहिर कर रहे हैं कि भारत pakistan को बड़े अंतर से इस मैच में पराजित करके विश्व कप का जो इतिहास रहा है उसको बरकरार रखे।
क्या स्कोर रहेगा अगर इंडिया बैटिंग करती है तो?
देखिए, शेर जाग चुका है, रोहित शर्मा दहाड़ चुका है। तो जब रोहित शर्मा का जब बल्ला बोलने लगता है तो आप स्कोर का आकलन नहीं कर सकते हैं। साथ में विराट kohli, समझ गए। तो हमारे पास ऐसे ऐसे हैं और इसका जो एक नमूना है वो पेश कर चुके हैं विराट, रोहित शर्मा जी, विराट kohli भी, और साथ साथ के राहुल, विराट kohli, रोहित शर्मा, के राहुल और ऊपर से ईशान किशन। पिछले मैच में इन्होंने भी अपने फॉर्म को दिखा दिया है।
रिलीज कर रहे हैं। देखन में छोटन लगे घाव करे गंभीर, समझ गया ना। ये खड़े खड़े बैठ करके कम मार देगा, हवाई फायरिंग कर देगा, एक पाकिस्तानी गेंदबाज को पता लग जाएगा। तो अगर भारतीय टीम पहले बल्लेबाजी करती है तो निसंदेह 400 से प्लस रन बनेगी।
एक बिहारी
पूरे देव, पूरे पर भारी, पूरे pakistan पर भारी, समझ गया ना।
पे भारी।
तो एक बिहारी पूरे pakistan पर भारी पड़ेगा। और हमारे पास तो ऐसे शेर कई हैं, पूरे देश का नाम रोशन करने वाले कई खिलाड़ी हैं। आप देखिएगा, इसका आनंद उठाएगा पूरा देश, पूरा उत्साहित है, जीतेगा india ही जीतेगा।
पूरा उत्साहित हैं।
जीतेगा भाई जीतेगा, भारत जीतेगा, भारत जीतेगा।
india जीतेगा भाई जीतेगा। कितने रन बनाएंगे india कल अगर बैटिंग करती है?
india 380 से 90 रन।
उत्साहित कितने हैं आप लोग?
उत्साहित तो बहुत है क्योंकि चेस करने के लिए india भी बहुत आगे है। रन मशीन kohli है हमारे पास, ईशान किशन है, रोहित शर्मा है। रोहित शर्मा का अगर बल्ला चल जाता है तो वो 9 से 10 छक्के तो प्लस मारते हैं। उनके पास तो रिकॉर्ड है पूरे वर्ल्ड में उन्होंने पहली पारी में 33 चौके लगाए हैं दो सौ चौंसठ की पारी में, तो उनके जैसा तो वनडे प्लेयर कोई हो ही नहीं सकता।
हिटमैन भी फॉर्म में आ गए हैं।
यस सर, ईशान किशन भी बहुत अच्छे खेल रहे हैं, उनको बस टिकने की ज़रूरत है और गिल अगर फिट हो जाए तो फिर बात ही क्या है।
india में जितना ही प्लेयर सब फॉर्म में है अभी, और pakistan के खिलाफ तो इतना रन मारेगा कि कोई आंकड़ा गिनाएगा नहीं, रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड बनेगा। इतना दिन से इंतजार हो रहा है चौदह अक्टूबर का कि india pakistan का राइवलरी देखने को मिलेगा। सब एक से एक फॉर्म में है।
विराट kohli से कितना आशा रखते हैं, कितना रन बनाएंगे वो?
वो तो शेर है, उसका तो आंकड़ा तोड़ ही तोड़ ही नहीं जा सकता है, क्योंकि हर बार हर मैच में वो आंकड़ा देंगे ही देंगे। और रहा pakistan के खिलाफ तो उनका आंकड़ा बहुत अच्छा है विराट kohli का, तो हंड्रेड परसेंट शतक मार सकते हैं, उसका कोई टक्कर नहीं।
और रोहित ईशान,
रोहित भी हाल ही फिलहाल मारे हैं हंड्रेड रन, तो वो फॉर्म में आ सकते हैं, लेकिन विराट kohli ज़्यादा रहेगा क्योंकि शतक तो
आप लोग उत्साहित हैं कि मैच एकदम बहुत बढ़िया होने वाला
पूरा उत्साहित हैं। बहुत दिन से चौदह अक्टूबर का इंतजार हो रहा था कि india pakistan का मैच देखने के मिलेगा।
है।
हर एक बॉल पर ट्विस्ट रहता है, क्योंकि कोई ऐसा बॉल नहीं, फुल टॉस बॉल भी रहता है तो लगता है कि ये सीमा रेखा के पार ही जाएगा, क्योंकि india बैटिंग करता है जब तक।
हाँ। रेखा के बाहर ही हर बॉल जाएगा,
जी हाँ, सारा बॉल सीमा रेखा के पार जाएगा क्योंकि हमारे पास हिटमैन है सबसे पहले तो। उनका पुल शॉट जो इतना अच्छा है कि वो तो नब्बे प्लस जाता ही है उनका, हर, हर शॉट जाता है नब्बे प्लस। तो बहुत सारे छक्के लगेंगे, चौका, फिर अपने क्लासिक बैट्समैन अपने विराट kohli हैं और ईशान किशन दोनों, तो क्लास तो देखने को मिलेगा, सबसे मज़ा तो क्लास में ही आएगा।
गर्दा उड़ेगा
पूरा पूरा स्टेडियम आग लगेगा, देखिएगा छक्के में छक्के।
कितना रन बनेगा india के टोटल अगर फर्स्ट टाइम 350 प्लस उतना में जीत जाएगी india?
थ्री फिफ्टी प्लस आराम से, एकदम बहुत आराम से, वो तो हंड्रेड में ही सब ऑल आउट हो जाएगा।
तो pakistan वाले क्या करेंगे?
जाएंगे घास छिलेंगे बैठ के, और क्या, और क्या।
क्या छिलेंगे? अरे उन लोग के पास पेस बॉलर है बढ़िया।
हाँ पेस है, ऐसा बात नहीं है, पेस है उनके पास। सबसे बढ़िया उनका बॉलर हमको लगता है कि शाहीन afridi है, सबसे अच्छा शाहीन afridi, उनसे अच्छा
अक्सर देखा जाता है कि pakistan के खिलाफ अगर कोई भी ओपन बैट्समैन करते हैं तो आउट हो जाते हैं जल्दी। रोहित शर्मा की बात कर लें, विराट kohli की बात कर लें, तो इस बार वैसा होगा क्या?
नहीं। इस बार ऐसा नहीं हुआ, लेकिन पिच के हिसाब से हमको लगता है शायद से एक दो विकेट गिर सकता है पहले स्टार्टिंग में गिर सकता है, क्योंकि उनके पास बॉलर उस टाइप का है जो विकेट गिरा है।
है ना,
उनके
तो रोहित शर्मा से कितना एक्सपेक्ट करता है?
हंड्रेड प्लस तो पक्का ही रहेगा आराम से, क्योंकि वो फॉर्म में है पूरे।
हंड्रेड प्लस जीतेगा ना?
जीतेगा हंड्रेड परसेंट।
पक्का है ना?
हाँ पक्का।
पक्का।
जीतेगा भाई।
तो india जीतेगा और pakistan के खिलाफ लगभग 300 से 350 रन के इन लोग औसत बता रहे हैं। सभी उत्साहित हैं, सभी खिलाड़ी हैं, युवा हैं, पटना से आते हैं। आपकी क्या प्रतिक्रिया और नीचे कमेंट बॉक्स में दें। फेसबुक पे देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।